हेलो चिंकी हेलो सर बेटा आज कल आप डेली आनलाइन क्लास टाइम पर जोई नहीं कर रहे हो क्या बताए सर गिर गई और लग गई अरे बेटा चिंकी वहली का मोटर बन कर देना टंकी भर गई है अरे मम्मी मैं आनलाइन क्लास कर रही हूँ न ठीक है बेटा कीचें में करेले की सब्जी जल रही है थोड़ी कुछे देख लेना फिर कलास कर लेना तुम्हारे मास्टर साब वैसे भी तो दिन भर खाली ही तो बैठे रहते है स्वारी स्वारी सर तो मम्मी है न थोड़ा काम के लिए परिशान करती रही है क्या है चिंकी किसी सब्जी मंडी में बैठी हो या आनलाइन क्लासेज कर रही हो कल से घर का ऐसा कोना पकड़ना जहां पर थोड़ा सा सांती हो और क्या बोल लेती कहां पर गिर गई और कैसे लग गई सर सर मैं दिश्थर पर गिर गई और आख लग गई सर आज कल मेरे टेस्ट में नंबर कम आने लगे हैं वैसे आज कल कितने नंबर आ रहे हैं सर सर पहले 98 परसंट आते थे अब तो सिर्फ 88 परसंट आते हैं एक मुक्का मारूंगा सारे के सारे दाथ बाहर निकल आएंगे इतने परसेंटेज में तो दो घरीव लड़के पास हो जाएंगे सर सर मारने की जरूद नहीं है ये देखो मेरे सारे दाथ फिरी में बाहर आगए I am very happy चिंकी सर ऐसा मैंने क्या कर दिया तुम्हारे घर में इतनी सांती हाथ कैसे सर वो भी मेरी वज़ा से नालायक अब तुमने ऐसा क्या कर दिया सर साम मेरी मम्मी ने आज इस सुबा में लिप इस्टिंग मांगी दी मैं जान बुछ कर उनको फिरी कोई दे दी जिससे उनके दोनों वो चिपज़ गाएं और घर में सांधी मी सांधी इससे पपपजी बहुत खुस है नालायक फोन में घुसके मांगा कोई अपने मम्मी के साथ ऐसा करता है यही सिखाया हो यही संसकार है सर सर जो बच्चों के साथ जादा चोच चलाते हैं उनके साथ हम बच्चे यही करते हैं सर समझ गए न नालायक आज कल देख रहा हूँ बहुत ही बातूनी हो गई हो गाय पर निबल्ध दिया था लिखी हो नहीं नहीं सर जब मैं लिखने गई न तो गाय बैठी थी जैसे मैं पेंच लाई तो उठकर सीन दिखाने लगी सर साथ कल मैं न इक बार और टोबे करें जी